हुआ हेलो फ्रेंड्स स्वागत आप सभी का अपने चैनल टीटेन स्टेड़ी पर आज के वीडियो में हम लोग टेक्स नौमी चप्टर को डिस्क्स करने वाले हैं इससे पहले मैंने सेल चप्टर और टिसुद चप्टर को अल्रेडी डिस्क्स कर रखा है यदि आप किसी भी गर्रमेंट एक्जामनेशन के तियारी करते हैं जिसमें साइंस से कुष्ण पूछे जाते हैं तो यह वीडियो आपके लिए इंपोर्टेंट बन जाता है ठीक है खास करके आप लोगों को पता होगा के वेरेलवे ग्रूप डी का एक्जामनेशन होने वाला है और इसमें सा टेक्सोनोमी का मतलब होता है वर्गे की ठीक है तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं लेकिन शुरू करने से पहले यादि आप चैनल पर पहली वार है तो सब्सक्राब जरूर कर लेजएगा और अपने फ्रेंट सर्कल में सेर कर देजएगा देखें सबसे पहले तो यह अखरकार जरूरत के उपरा यानि कि वर्गी की का जरूरत के उपरा तो एक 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 कर के स्टवी करने थोड़ा सव मुश्किल हो जाएगा इसको गया अलग अलग काटेग्री में इनके समान और विशमान गुनों के अधार पर रखा गया ताकि स्टेटी में सुविधा हो पाए ठीक है तो देखो हमारे आसपास जितने भी जीव हैं उसमें समानता और विशमानताइं पाए जाती है तो यह जो समानता और विशमानताइं पाए जाती है इनको कहा जाता है बायोटेवरसिटी यानि की जैब विवेधिता जीवों में पाए जाने वाले विवेधिताओं को जैब विवेधिता कहा जाता है ठेक है और स्टेडी में सुवधा के लिए इसको अलग-अलग का डगड़ी में डिवाइड करा गया उसको क्या बोलते है टेक्सोनॉमी बोलते गड़ी के लिनयास किसे किया था कार लिन्यस ने किया था कॉल लिन्यस ने किया था इसको Landesregierung स्थापने किका उने किया ऐगे डिवियाम पत्दती किसो नहीं दिया था। दिखो तो किया है। उसके दो सब्द से लिखना ठीक है जैसे कि जीव है उसका एक नाम है तो उसका जो वेग्यानिक नाम करन किया जाता है तो उसमें दो सब्द को इंक्लूड करा जाता है एक तो उनके वंस का इंक्लूड करा जाता है और एक जाती का इंक्लूड करा जाता है वंस का मतलब हो गय का यूज करा जाता है तो उसमें कौन से दो सब्द को यूज करा जाता है तो एक दो जीनस का और एक इस पिसीज का तो चले क्या होते दीना पुद्धती हम लोग देख लेते हैं एक पर में जैसे कि देख लो यहाँ पर मैंने बाग का क्लासिफिकेशन किया है तो इसमें मैंने क्या बताया कि जो भी जीव होते हैं उनको साथ ओरडर में डिवाइड करा जाता है सबसे जो टॉप पर होता है उसको बोलते किंगडम यानि कि समराज्य उसके बाद आता है फाइलम फिर आता है क्लास फिर आता है ओरडर फिर आता है फैमली फिर आता है Genas और फिर आता है Species इस order में आप लोग याद रखोगे आपके examination में इस order में भी सजाने के लिए बॉल देता है ठीक है? तो किसी भी जीव का जो वरगी करन का आधार होता है वो होता है जाती यानि कि Species या फिर once भी आपको दे देगा examination में याद रहेगा तो ये साथ लेवल होते हैं साथ अस्तर होते हैं किसी भी जीव के वरगी करन का कौन कौन सा सबसे टॉप पर हो जाएगा आपका शमराज ठीक है? उसके बाद फाइलम उसके बाद वरग, उसके बाद order उसके बाद कुल, उसके बाद वन्स और उसके बाद जाती है तो अगर हम बाद करें बाग का तो बाग किस समराज जैसे बिलोंग करता है तो बाग का जो समराज है वह है जन्तू, बाग क्या है? जन्तू है, ठीक है? और किस फाइलम से बिलोंग करेगा? कॉरड़ेटा रने वाला, ओके, औरडर, कहने का मतलब यह हो गया, मान सहारी, ओके, फैमली, याने फैमली जो इसका या फैमली से बिलोग करता है, जीनस क्या है, पैंथेरा, और जाती क्या है, टाइकरिस, तो मैंने फिर्थ पता था, जो दूई नाम करन किया जाता है, वह दो सब्द लिया तो इस तरीके से classify किया जाता है चले एक और देखते हैं जैसे यहां पर मैंने लिखा है आम का वरगी करण तो मैंने भी बताया था कि जो वरगी करण जो होता है वह साथ लेवल में किया जाता है सेफ से टॉप पर होता है समड़ाज सेकेंड फॉलम फॉलम थर्ड वरग यानि क्लास फॉर्थ ओर्डर फिफ्थ फैमिली यानि कुल सिक्स्ट जीनस यानि वंस और सेवन्थ हो जाता है आप इंगलिस और हिंदी दोनों में याद रखो गया तो आम जो है उसका समराज क्या है तो यह वनस्पती है यानि कि प्लां वेंडल्स उसела फेमिली एनाकरडियसी सबस्दा इंपर्टेंट है आपका वनस और जाते क्योंकि इनहीं दो को लेकरके नाम करन कर आ जाता है तो वन्स कोया है आम का मेंजी फेरा और आम का जाती क्या है इंडी का ओके तो याद रहेगा आम का वेगानी की नाम क्या हो जाएगा मेंजी फेरा इंडी का क्योंकि मैंने फितरत बताया कि जो भी नाम करन करना जाता है तो उसमें लिया जाता है दो सब्द और दो हो जागा वन्स का और एक जाती का तो आम किस वन्स से संबंदित है तो मैं जी फिरा वन्स से संबंदित है और आम का जाती क्या है यानि किस species कोईसा species है 3nd का species है उगे उमिद करते हैं कि जो भी point बताए आपको समझ में आया होगा चलो आगे देखते है आगे है वरगी करन का पितामह किसे कहा जाता है या वरगी का पितामह किसे कहा जाता है तो यह कहा जाता है कार्ड लेनियस को ठीक है पितामह कहा या जनक कहा एक ही सब लोग आंगे देखने वाले है तो दीचे-वर्गी करन के जोड़ाइए काई है वह इस्पीसिज मैंने बताया था ना साथ सबसे बॉटम में कौन था species यानि की जाती तो वर्गी करण की जो आधारी यह इक आई है वो क्या हो जाएगा जाती हो जाएगा तो कि यहापर मैंने फिर से लिख रख है आप चाहोते हैं इसको स्क्रीन सोट करके भी रिलिक्सर रख सकते हो ठीक है वर्गी करण पद्देती में साथ अलग अलग अस्तर होते हैं सबसे उपर होता है किंगडम उसका फाइलम उसके बाद क्लास उसके बाद और फिर फैमली जीनस और लास्ट में एस्पीसीज और यही अधार यह एक आई है चलो आगे देखते हैं वर्गी करण की द्वीनाम पद्देती का उलेख लेनियस ने किस पुस्तक में कड ओल्ह किया था था ठीक है दुएनाम पद्दति याद रखेगा दुएनाम पद्दती का उल्ह किया था स्पीसीज प्लाटेरहम में लेकिन टैक्शोनोमिक जब पुछेगा तो हो जागा से स्टेमा नेचर का कहीं कभी सेस्ट्रम नेटूरे मिलेगा ठीक है तो यह कंफ्यू पंथेर टाइगरिस किसका है बाग का है आगे चाल्स डर्विन ने कौन सी पुष्टक लिखी तो देखो चाल्स डर्विन और लैमार्क यह दो ऐसे वेग्यानिक थे जिन्होंने विकास वाद से संबंधित अपना अपना सिधात दिया था ठीक है तो चाल्स डर्विन ने दिय तो तो और इसीन में में दिया था ओढ़ीन आपसेज में दिया था एकाए तो आए सीजन पूछेगा कि द्रीज ओ पुष्टक लिखाल विने और सिफे समराज में इस समराज में की याद सुछेगाaches को धूर समराज में किस ने डिवाइड करा था ठीक है तो गुचे चैमार खिंगर्डम में जो तो जीवों को रखा वह ऐसे जीवों को रखा जो Οimi ते अना यानि कि जो पड़ पोशीत है जो अपना वोजन खुद cjänsterem कर शक्र करते थे यानि कि पोटो संथेसिस करने में शक्षम होते थे तो याद रखेगा जीवों को दो जगत यानि तो समराज में किस ने बाटा केरोलोस लिनियस ने कौन-कौन सा था एनेमल केंगडम और प्लांट केंगडम आगे है लिनियस द्वारा जीवधारी को दो जगत में विभाजित करने के बाद भी ऐसा पाया गया कि कुछ जीवधारी संपुन रूप से जन्तु होने अथव पादप होने की सर्तों को पूरा नहीं करते हैं तो उस समय क्या किया गया нетसू एक जरमशनी के वेगानिक थे इएच हीकल नाम याद रखेगा कौन थे ईएच हीकल इन्हों ने एक तीसरा समराज दिया जिसका नाम इन्हों ने रखा प्रोटिस्टा ठेक है और इसमें किस परकार के जीव को रोखा केषल एक पोसेकी फिर बाद में इन्होंने एक और समराज का नाम दिया और भी टेकर नहीं पंचम समराज का नाम जिसका नाम क्या दिया कवक दिया यानि कि फंगी दिया ठीक है तो देखो यहाँ पर क्या के निकल करके आता है कि जब कारले लेनियस ने जीवों को दो भाग में डिवाइड करा ठीक है एक प्लांट में और एक एनिमल में तो वहाँ पर क्या हुआ कि कुछ ऐसे विजीव थे जो ना तो जन्तू का सर्थ पूरा करता था ना ही पादब का तो उसके लिए उन्होंने एक जर्मन वेगानिक थे हीकल उन्होंने क्या क्या एक तीसरा समराज दिया प्रोटिस और दिया एक चौथा समराज दिया मोनेरा और पांचमा समराज दिया फंगी यानि की कवाक ठीक है इन सही के बारे हम लोग आगे की वीडियो में डिस्ट करेंगे संपुर्ण जीव जगत को दो समराज में किसने बाता मैंने तुरत बता है किसने बता लेनियस ने बाता है तो कौन-कौन सा पर्ट हो गया तो एक हो गया अनिमल किंगडम और एक हो गया प्लांट किंगडम ठीक है दोस्तों यदि इसका पीडियेफ चाहते हो तो आप हमारे टेलिकरम चैनल से जूर सकते हो टेलिकरम चैनल का भी से हम नाम है टीटेन स्टेडी ठीक है वहाँ पर आतर क्या था एनेमल किंग्डम और FIR लूंघ किंगडम औरुटिस्ट है इस तीन एको जगत को और वो कौन-कौन सा था तो एनेमल किंगडम, प्लांट किंगडम और प्रोटिस्टा था आगे है संपुरुन जीव जगत को चाड समराज में किस ने डिवाइड किया था तो यहां पर गलती साफ आर्वी टेकर टिक मत करना ठीक है क्योंकि चाड समराज में डिवाइड किया तो इन्होंने किस तरीके से डिवाइड कर रहा था इन्होंने डिवाइड कर रहा था सबसे पहले में रखा था मोनेरा को मोनेरा के अंतरा कैसे जीव को रखा प्रोकरियोटिक और एक केस के जीव को रखा ठीक है दूसरा क्या था प्रोटिस्टा जिसमें इन्होंने यूकर जिव्रत को रखां तीसरा था मेटा फइटा ठीक है इंहों ने क्या फैसिता है प्लंट बले दो याद रहेगा चार जगत रगद तरण पर falei किस तो पांच समराज में बाटा था या इन सब झदम पांचो समराज कौन कौन से जली सब अपका मोनेर्स नेमटेस्टा और याद रहना कि अभी तक मैं बाट कोन है तो यहीए 5 फालाज किर्धर या प्लस ञाश Y तो यही आपको पढ़ना पड़ेगा क्योंकि इसी से आपको ब्रीफ नौलेज मिलता है और यहीं से आपके एक्जामनेशन में कुशन पूछेते हैं मौनेयरा, प्रोटिस्ठा, फंगी, प्लांटी और एक सेपरेट विडियो में डेस्ट नस करेंगा है लेकिन यहां पर छोटा से जौन करने थे तो इन्होंने रखा पूरो प्रोकरियोटिक एक कोशिके जीव को प्रोटिस्टा के अंतरगत आर्वी टेकर ने रखा, यू करियोटिक एक तो उसके जिवोगो, फंगी के अंतरगत वैसे पौधों को रखा, जिन में हडी तलवक नहीं था, जैसे के मस्रूम वगएरा, ठीक है, प्लांटी के अंतरगत वैसे पौधों को रखा, जो टेकर ने दिया था, याद रहेगा, चलिए, अगला देखते हैं, अगला है संपून जीव जगत को 6 समराज में किसने डिवाइड कहा था, आप लोग अक्सर 5 समराज तक ही पढ़े होंगे, ठीक है, छठा समराज दिया था, ग्रे और डूली टल ने, ठीक है, क्या ग्रे और इन्होंने कैसे डिवाइड कर रहा था, तो देखो, इन्होंने डिवाइड कर रहा था, आनेमल के इंगडम के रूप में, प्b., प्रोटेस्टा, फंगी, यू बैक्टरिया, और आर्जिव एक्टरिया के रूप में, ठीक है, तो ये जो 6 जगत पर वर्गी क्हरण पर ना आफ यो यहिक रहां कि आप भी मेरे साथ व्याओ एक सो जाएगा दो जगत वरियु सब्साइब ने दिया था किसने एच ही कल ने दिया चार जगत वरगी करन पर नाली किसने दिया कोप लेंड ने दिया किसने दिया कोप लेंड ने दिया ओके चलो पांच जगत वरगी करन पर नाली किसने दिया तो यह दिया था आर वी टेकर ने और सबसे ज्यादा इंपर्टेंट आपका यह है RV TAKER ठीक है और छठा जगत वरगी करन उपनाली किस ने दिया तो छठा जगत दिया गड्रे और डूली टलने दिया था तो अमीद करते हैं कि मैंने इस वीडियो में जितने पॉइंट्स बताएं सभी आपको समझ में आओगा ठीक है और मैंने पहले ही बताया कि यह जो पांच जगत वरी करण बनाली है यह सब ज़्यादा इंप्रोटेंट है तो अगले वीडियो हम लेको मोनेरा को डिस्क्रस करेंगे तो वीडियो के साथ जूर जाए ताकि आपको साइन्स में किसी परकार की कोई प्रॉब्लेम ना हो चैनल को सब्सक्राइब नहीं के तो सब्सक्राइब कर लेजिए और वीडियो का से फ्रेंट सेर के लिए मिलते हैं अंगले वीडियो में तब तक के लिए देने बाद है